रूटीन से हटकर कुछ मुख्तलिफ और मज़ेदार बनाना चाहते हैं तो ये मज़ेदार सी रेसिपी बनाएं। एक बार तो ये मज़ेदार सी रेसिपी बनाएं, घर वाले आपसे रोज़ फरमाइश पर बनवाएंगे। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है बिना स्किप किए। तो इसको बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा tasty है। तो चलिए फिर मज़ेदार सी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले dough रेडी कर लेंगे। यहाँ पर एक बाउल में शामिल कर देंगे चीनी और इसमें शामिल कर देंगे नमक, एक छोटा चम्मच इंस्टेंट राइस शामिल कर देंगे ग्यारह ग्राम और इसमें नीम गर्म पानी ऐड करके इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो आप dough के मुताबिक पानी को ऐड कीजिएगा, अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसमें ऑयल शामिल कर देंगे। तो यहाँ पर हम पचास एम एल का ऑयल शामिल कर रहे हैं। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद रखेंगे साइड पर। तो एक बड़े बाउल में शामिल कर देंगे दो कप आटा। यहाँ पर हमने मैदा लिया है। तो अच्छी तरीके से आटे को हमने छान लिया था। अब इसमें हम पानी ऐड कर देंगे जो कि हमने पहले बना के रखा है, जिसमें हमने ईस्ट और ऑयल वगैरह ऐड किया था। तो थोड़ा थोड़ा करके पानी को ऐड करते जाएंगे और इस तरीके से मिक्स करते जाएंगे। तो आप ज़्यादा पानी मत ऐड कीजिएगा, थोड़ा थोड़ा करके पानी को ऐड कीजिए क्योंकि इसमें हमने ऑयल भी इस्तेमाल किया था। तो अच्छे तरीके से सबको मिक्स कर लेंगे, उसका अच्छा सा हम dough रेडी कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से dough को हमने मिक्स कर लिया था। तो ये हमारा जो सॉफ्ट dough है ना बन के रेडी हो चुका है। इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे, उसको हम कवर करके रखेंगे ताकि ये साइज़ में डबल हो जाए। तकरीबन इसको एक घंटा लगेगा इसको डबल होने में। रखेंगे साइड पर। अब एक सॉस पैन में शामिल कर देंगे थोड़ा सा cooking ऑयल, ज़ीरा शामिल कर देंगे एक छोटा चम्मच और लहसुन अदरक शामिल कर देंगे चॉप की हुई। इसको सोते कर लेंगे एक मिनट के लिए। सोते करने के बाद से हम चिकन शामिल कर देंगे। तो यहाँ पर हम 800 ग्राम चिकन ऐड कर रहे हैं जिसको हमने डाइस कट कर लिया था। अब अच्छे तरीके से चिकन को मिक्स करेंगे और पकाएंगे जब तक चिकन का कलर चेंज हो जाए या फिर चिकन अच्छे तरीके से हमारी गल जाए। तो उसको हम तीन से चार मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पर पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं चिकन अच्छे तरीके से हमारी पक चुकी है। अब इसमें शामिल कर देंगे प्याज जिसको हमने डाइस कट कर लिया था। टमाटर ऐड कर देंगे जिसको भी हमने डाइस कट कर लिया था एक कप। अब इसमें हम खीरा ऐड कर देंगे जिसको भी हमने डाइस कट कर लिया था। तो सारी चीज़ों की क्वान्टिटी हमने एक कप रखी, सबको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अगर इस स्टेज पे वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, कर दीजिए एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट। तो आपकी ईद कैसी गुजरी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो सबको अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद हम नमक शामिल कर देंगे। अब इसमें हम सफ़ेद मिर्च शामिल कर देंगे एक छोटा चम्मच और गरम मसाला शामिल कर देंगे आधा छोटा चम्मच। सबको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसे हम ज़्यादा मसाला ऐड नहीं करेंगे, सिर्फ हम सफ़ेद मिर्च या फिर काली मिर्च ऐड करेंगे। सबको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीज़ अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। अब इसमें हम बंद गोभी शामिल कर देंगे पर्पल वाली, अगर आपके पास है तो ऐड कीजिएगा, नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अब इसको एक मिनट के लिए हम पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर। अच्छे तरीके से पकाने के बाद हम शामिल कर देंगे चिली सॉस। आप जायके के मुताबिक चिली सॉस को ऐड कर सकते हैं, नहीं तो फिर इसको आप स्किप कर सकते हैं। सबको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो इस पर आप विनेगर या फिर सोया सॉस भी ऐड कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। सबको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और उसके हम फ्लेम बंद कर देंगे और उसको ठंडा होने के लिए रख देंगे साइड पर।
तो यहाँ पर baking ट्रे के ऊपर इस तरीके से ऑयल को लगा देंगे और ब्रश की मदद से इस तरीके से हम अप्लाई कर देंगे सारा ऑयल baking ट्रे के ऊपर, ताकि जो हम Bread रखेंगे इसके ऊपर फ्लेट वाली तो वो इसके ऊपर चिपकेगी ना bake होने के वक्त। अब इसको हम रखेंगे साइड पर। काउंटर पे थोड़ा सा आटा छिड़क देंगे और dough का थोड़ा सा हिस्सा लेंगे तो पोर्शन आप इसके बना लीजिएगा छोटे बड़े। तो ये रेसिपी बहुत ही मज़े की बनती है तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है बिना स्किप किए। तो आप देख सकते हैं इसके हमने छोटे से पेड़े बना लिए हैं। अच्छे तरीके से पेड़ा बनाने के बाद इसको हम बेल लेंगे रोटी की तरह। तो स्टेप बाय स्टेप हम आपको बताते जा रहे हैं, तो रेसिपी को फुल फॉलो कीजिएगा ताकि आपकी भी बहुत ही मज़े की रेसिपी बन के रेडी हो जाए। तो इसको हमने ओवल की शेप में बेल लिया है इस तरीके से। तो इस तरीके से बेलने के बाद इसके ऊपर हम लगा देंगे सॉस कोई भी। तो यहाँ पर हम लगाने जा रहे हैं चिली गार्लिक सॉस। आप यहाँ पर पिज़्ज़ा सॉस या फिर मेयोनीज भी लगा सकते हैं। अच्छे तरीके से ब्रश की मदद से इसको अप्लाई कर देंगे सारे Bread के ऊपर। अब इसके ऊपर हम रख देंगे मोज़रेला चीज़। तो आप यहाँ पर कोई भी चीज़ ले सकते हैं। तो चीज़ को अच्छे तरीके से हमने ग्रेट कर लिया था। चीज़ को रखने के बाद इसके ऊपर हम रख देंगे चिकन मिक्सचर जो कि हमने बनाया था। तो आपकी Bread में जितने चिकन मिक्सचर आ रहा है उस हिसाब से चिकन को ऐड कीजिएगा। तो यहाँ पर इसके ऊपर हम रख देंगे शिमला मिर्च, जिसको हमने डाइस कट कर लिया था। शिमला मिर्च रखने के बाद इसके ऊपर हम टोमेटो की क्यूब्स रख देंगे, जिसको भी हमने डाइस कट कर लिया था। तो टॉपिंग आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। अब इसके ऊपर हम रख देंगे ऑलिव्स, ग्रीन वाले या फिर ब्लैक वाले। तो यहाँ पर हम दोनों रख रहे हैं। तो इस तरीके से ऑलिव रखने के बाद इसके ऊपर थोड़ी सी चीज़ और डाल देंगे। चीज़ को ऐड करने के बाद इसको हम इस तरीके से कवर कर देंगे। तो सेम प्रोसेस से आप भी इसको फॉलो कीजिएगा। तो इसको आप कोई भी शेप दे सकते हैं। इसको हम इस तरीके से बोर्ड का शेप दे रहे हैं। तो इसको शेप देने के बाद इसके ऊपर हम लगा देंगे बीटन एग्स, जो कि एक अंडा हमने लिया था जिसको हमने बीट कर लिया था। ब्रश की मदद से हम इसके ऊपर हम लगा देंगे अंडे को। तो अंडे की जर्दी इसके ऊपर हम लगा देंगे। तो इसके ऊपर आप ऑयल या फिर बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपको एग पसंद नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। इस तरीके से अंडे को लगाने के बाद तो इस मज़ेदार सी फ्लैट Bread को रख देंगे baking ट्रे के ऊपर, तो जिसको हमने ग्रीस कर लिया था ऑयल की मदद से। तो इस तरीके से रखने के बाद इसके ऊपर हम रख देंगे सफ़ेद तिल। साइडों पर इस तरीके से सफ़ेद तिल लगा देंगे। तो यहाँ पर सफ़ेद तिल या फिर काले तिल भी लगा सकते हैं। अब इसको हम bake कर लेंगे 12 से 18 मिनट के लिए। आप अपने ओवन के मुताबिक इसको bake कीजिएगा। तो आप देख सकते हैं कितनी मज़े के हमारे bake हो चुके हैं सारे फ्लैट Bread. तो इस मज़ेदार सी रेसिपी को आप क्या नाम देना चाहते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो आप ये मज़ेदार सी और क्विक और Easy Simple recipe ज़रूर try कीजिएगा। दिखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत, तो खाने में बहुत ज़्यादा tasty delicious बन के रेडी होती है। तो एक बार तो ये मज़ेदार सी रेसिपी बनाएं, घर वाले आपसे रोज़ फरमाइश पर बनवाएंगे। तो उसके ऊपर हम थोड़ा सा नींबू निचोड़ देंगे, इससे फ्लेवर और मज़ीद बढ़ जाएगा।
तो मज़े से बनाएं, मज़े से खाएं, एंजॉय करें फैमिली फ्रेंड के साथ। इस मज़ेदार सी रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिएगा। आज हम बनाएंगे जी नाश्ते के लिए बेहतरीन और मज़ेदार से चिकन क्रिस्प समोसे की रेसिपी। बनाना बहुत आसान है, कम चीज़ों से आसानी से बन भी जाएंगे। अगर इनकी टेस्ट की बात की जाए तो टेस्ट का जवाब नहीं। तो रेसिपी को एंड तक देखें, अच्छी लगे लाइक कर दें और साथ ही Cooking With Rafiya Odho को सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलें फिर मज़ेदार सी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये मज़ेदार और tasty से क्रिस्प बनाने के लिए सबसे पहले dough रेडी कर लेंगे। दो अंडे हमने इसमें शामिल कर दिए, मैदा शामिल कर देंगे एक कप और इसमें शामिल कर देंगे एक कप दूध। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो उसकी क्वांटिटी ज़्यादा कीजिएगा। अब इसमें नमक शामिल कर देंगे जायके के मुताबिक, cooking ऑयल शामिल कर देंगे एक से दो बड़े चम्मच, सफ़ेद मिर्च शामिल कर देंगे और काली मिर्च शामिल कर देंगे जायके के मुताबिक, मक्खन शामिल कर देंगे हाफ कप। अगर आपके पास मक्खन है तो ऐड कीजिएगा, नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। इसकी जगह आप इसमें ऑयल ऐड कीजिएगा हाफ कप। सबको अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेंगे ब्लेंडर की मदद से, या फिर आप इसको हैंड विस्कर की मदद से भी विस्क कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका नाश्ता हेल्दी भी हो और साथ में tasty भी हो तो वीडियो को एंड तक देखें बिना स्किप किए। तो सबको इस तरीके से ब्लेंड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसको, इसलिए हम इस तरीके से ब्लेंड कर रहे हैं। तो यहाँ पर इसको इस तरीके से हमने ब्लेंड कर लिया था। इसमें शामिल कर देंगे ओरिगानो, अगर आपके पास है तो ऐड कीजिएगा, नहीं तो उसकी जगह आप हरा धनिया ऐड कीजिएगा चॉप किया हुआ। सब कुछ तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने एक पैन लिया है, फ्राई पैन, इसमें हम शामिल कर देंगे ये एक बैटर जो हमने इसमें एक बड़ा चम्मच इसमें ऐड कर देना है बैटर का। तो इस तरीके से फैलाने के बाद बैटर को एक मिनट के लिए इसको मीडियम लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे और उसकी हम साइड चेंज कर देंगे इस तरीके से। इसमें हमने कोई भी ऑयल इस्तेमाल नहीं किया फ्राई पैन में, क्योंकि इसमें हमने dough में ऑयल इस्तेमाल और बटर का इस्तेमाल किया था। इस तरीके से सारे क्रिस्प्स हम बना के आपको दिखा रहे हैं। आसानी के साथ ये बन भी जाएंगे और बहुत tasty और बहुत ही मज़े के बनेंगे। आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे भी बहुत ही tasty और मज़े के बने हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने ढेर सारे क्रिस्प्स बना के रेडी कर लिए हैं। तो आप ये मज़ेदार से क्रेप्स ज़रूर try कीजिएगा, बहुत ही tasty और बहुत ही हेल्दी बन के रेडी होते हैं। अब इनको हम रखेंगे साइड पर, तो इनकी हम मज़ेदार और tasty सी क्रीमी सी फिलिंग रेडी कर लेते हैं। तो चलें फिर स्टार्ट करते हैं। उसी फ्राई पैन में शामिल कर देंगे थोड़ा सा cooking ऑयल, इसमें चिकन शामिल कर देंगे। बोनलेस चिकन इसमें हमने ऐड कर देनी है, जिसको हमने छोटे छोटे हिस्सों में कट कर दिया था। तो ये ढाई सौ ग्राम चिकन है, इसको हम इतना पकाएंगे जब तक चिकन जो है ना वो वाइट कलर में ना चेंज हो जाए। तो चिकन को इस तरीके से पकाने के बाद से हम शामिल कर देंगे मशरूम स्लाइस कट और सॉसेज शामिल कर देंगे हाफ कप स्लाइस कट। अब इनको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि अच्छी तरीके से मशरूम और सॉसेजेस पकना स्टार्ट हो जाए। एक से दो मिनट के लिए इसको हम पकाएंगे। पकाने के बाद से हम कुछ मसाले ऐड कर देंगे, नमक शामिल कर देंगे हस्बे ज़रूरत, सफ़ेद मिर्च शामिल कर देंगे कूटी हुई और काली मिर्च शामिल कर देंगे कूटी हुई जायके के मुताबिक, और इसमें लाल मिर्च शामिल कर देंगे हस्बे ज़रूरत। सब कुछ तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो आप नमक, लाल मिर्च और काली मिर्च को अपने जायके के मुताबिक ऐड कीजिएगा। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। एक से दो मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पर इसको हम फ्राई करेंगे। अगर इस स्टेज पे वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से Cooking With Rafiya Odho को सब्सक्राइब कर लेंगे, बिल्कुल फ्री है। अब इसमें शामिल कर देंगे दो सौ एम एल क्रीम।
तो यहाँ पर आप अपनी पसंद की कोई भी क्रीम इसमें ऐड कर सकते हैं। क्रीम को ऐड करने के बाद सबको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और मीडियम लो फ्लेम पर इसको हम पकाएंगे जब तक अच्छे तरीके से चिकन और क्रीम अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। तो ये बहुत ही मज़े की क्रीमी सी फिलिंग हमारी मज़ेदार सी रेडी होने वाली है। अब इसमें शामिल कर देंगे हरा धनिया, जिसको हमने फाइन चॉप कर लिया था। तो हरा धनिया को पहले हमने धो लिया था, फिर उसको हमने चॉप कर लिया था। हरा धनिया ऐड करने के बाद सब कुछ तरीके से मिक्स कर लेंगे और उसकी आँच हम बंद कर देंगे। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद रखेंगे साइड पर, रूम टेम्परेचर पे इसको आने देंगे, इसको ठंडा कर लेंगे। एक पैन में हम शामिल कर देंगे थोड़ा सा ऑयल और इसको हम ग्रीस कर लेंगे ब्रश की मदद से। तो यहाँ पर हमने एक क्रेप्स लिया है, उसके अंदर थोड़ी सी फिलिंग ऐड कर देंगे इस तरीके से, थोड़ी सी चीज़ स्लाइस रख देंगे इस तरीके से, उसको हम फोल्ड कर लेंगे, इसको हम समोसे का शेप दे देंगे। तो ये बहुत आसान रेसिपी है, आपने जस्ट फुल फॉलो करना है रेसिपी को। इस तरीके से दोनों साइड से इसको हम फोल्ड कर लेंगे तो ये इजीली हमारा शेप बन जाएगा समोसे का। अब इसको भी इस तरीके से कवर कर देंगे, यानी कि फोल्ड कर लेंगे। साइडों से लगा देंगे बेटर। तो यहाँ पर हमने दो बड़े चम्मच लिया था मैदा और उसमें पानी ऐड करके इस तरीके से हमने बेटर या स्लेरी बना ली थी। तो स्टेप बाय स्टेप हम आपको गाइड करते जा रहे हैं, आपने जस्ट फुल फॉलो करना है रेसिपी को। इस तरीके से इसको हमने समोसा बना लिया है। तो ये हमारे बड़े समोसे बन के रेडी हो गए हैं। इस तरीके से हम सारे समोसे बना के आपको दिखा रहे हैं। तो एक क्रेप्स लेंगे और उसमें थोड़ी सी चिकन फिलिंग ऐड कर देंगे और चीज़ स्लाइस इस तरीके से रख देंगे और दोनों साइड से इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद साइडों पर उसके किनारों पर इस तरीके से लगा देंगे स्लेरी को, जो कि हमने बनाई थी मैदे से। अच्छे तरीके से ऐड कर लेंगे इसको स्लेरी को और उसको हम कवर कर देंगे इस तरीके से। है ना आसान और बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। इस तरीके से इसको हमने बना लिया समोसा, इसको हम रख देंगे baking ट्रे के ऊपर। तो चलें फिर यहाँ पर हम पोटली बना लेते हैं। तो इस तरीके से हमने सेम प्रोसेस से इसकी हमने पोटली बना ली थी। ये रेडी हो गए हैं bake होने के लिए। अब इसके ऊपर हम थोड़ी सी चीज़ से रख देंगे जिसको हमने ग्रेट कर लिया। तो यहाँ पर आपने मोज़रेला चीज़ लिया, आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं। तो चलें फिर इनको हम bake कर लेते हैं। तो ओवन को पहले हमने प्रीहीट कर लिया था, ओवन अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। इसमें हम ऐड कर देंगे सारे क्रेप्स को। उसको 20 मिनट के लिए ओवन के मुताबिक इसको bake करेंगे। तो आप अपने ओवन के मुताबिक इसको bake कीजिएगा। तो ये देखें बहुत ही मज़ेदार से क्रिस्पी से हमारे चिकन क्रेप्स बन के रेडी हो चुके हैं। तो इनकी फिलिंग बहुत ही मज़े की बनी है, तो आप भी ज़रूर try कीजिएगा। ये मज़ेदार से चिकन क्रेप्स बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty है। एक बार तो ये बनाएं, घर वाले आपसे रोज़ फरमाइश में बनवाएंगे।
खाने में बहुत ज़्यादा tasty और फ्लेवरफुल है। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है बिना स्किप किए। तो आज लेकर आई हूँ आप सबके लिए बहुत ही मज़ेदार सी tasty से झटपट से चिकन Bread रोल की रेसिपी। ये झटपट बनते लेकिन बहुत tasty और बहुत ही मज़े के बनते। तो चलें फिर मज़ेदार सी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले dough रेडी कर लेंगे। यहाँ पर एक बाउल में शामिल कर देंगे चीनी और इसमें शामिल कर देंगे नमक, एक छोटा चम्मच इंस्टेंट राइस शामिल कर देंगे ग्यारह ग्राम और इसमें नीम गर्म पानी ऐड करके इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो आप dough के मुताबिक पानी को ऐड कीजिएगा। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसमें ऑयल शामिल कर देंगे। तो यहाँ पर हम पचास एम एल का ऑयल शामिल कर रहे हैं। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद रखेंगे साइड पर। तो एक बड़े बाउल में शामिल कर देंगे दो कप आटा। यहाँ पर हमने मैदा लिया है। तो अच्छी तरीके से आटे को हमने छान लिया था। अब इसमें हम पानी ऐड कर देंगे जो कि हमने पहले बना के रखा है, जिसमें हमने ईस्ट और ऑयल वगैरह ऐड किया था। तो थोड़ा थोड़ा करके पानी को ऐड करते जाएंगे और इस तरीके से मिक्स करते जाएंगे।
तो आप ज़्यादा पानी मत ऐड कीजिएगा, थोड़ा थोड़ा करके पानी को ऐड कीजिए क्योंकि इसमें हमने ऑयल भी इस्तेमाल किया था। तो अच्छे तरीके से सबको मिक्स कर लेंगे, उसका अच्छा सा हम dough रेडी कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से dough को हमने मिक्स कर लिया था। तो ये हमारा जो सॉफ्ट dough है ना बन के रेडी हो चुका है। इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे, उसको हम कवर करके रखेंगे ताकि ये साइज़ में डबल हो जाए। तकरीबन इसको एक घंटा लगेगा इसको डबल होने में, रखेंगे साइड पर। तो यहाँ पर हम मज़ेदार सी फिलिंग रेडी कर लेते हैं। ऑयल शामिल कर देंगे, पैन में और सफ़ेद ज़ीरा शामिल कर देंगे और उसमें लहसुन शामिल कर देंगे कुटी हुई एक बड़ा चम्मच। सबको सौते कर लेंगे एक मिनट के लिए। जब ये अच्छी तरीके से सौते हो जाएगी तो उसमें हम चिकन ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हमने चिकन को डाइस कट कर लिया था, आधा किलो हमारे चिकन है। अब इसको मीडियम हाई फ्लेम पर पकाएंगे तीन से चार मिनट के लिए ताकि चिकन अच्छे तरीके से पक जाए, यानी कि इसका कलर चेंज हो जाए। तो इस तरीके से चिकन को मिक्स करते जाएंगे और उसको पकाते जाएंगे। तो तीन से चार मिनट के बाद में हम प्याज शामिल कर देंगे, जिसको हमने रफली चॉप कर लिया था। तकरीबन हमने एक कप प्याज इसमें ऐड कर देना है। अच्छे तरीके से इसको भी सौते कर लेंगे एक मिनट के लिए। अब इसमें हम सीजनिंग शामिल कर देंगे, नमक शामिल कर देंगे जायके के मुताबिक और इसमें धनिया का पाउडर शामिल कर देंगे एक छोटा चम्मच, हल्दी शामिल कर देंगे थोड़ी सी। अच्छे तरीके से सबको मिक्स कर लेंगे। बहुत आसान सी रेसिपी है, तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है बिना स्किप किए। इसको इस तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। तो मिक्स करने के बाद में food कलर कर देंगे एक पिंच, उसमें शामिल कर देंगे मिक्स हर्ब और उसमें गरम मसाला शामिल कर देंगे आधा छोटा चम्मच। सबको इस तरीके से मिक्स कर लेंगे।
बहुत ही tasty, बहुत ही फ्लेवरफुल, बहुत ही मज़े के ये हमारे चिकन Bread रोल बन के रेडी होंगे। तो आपने जस्ट वीडियो को एंड तक देखना है। एक बार तो ये मज़ेदार सी रेसिपी बनाए, घर वाले आपसे रोज़ फरमाइश बनवाएंगे। तो इसके ऊपर हमने गार्निश कर दी थी सफ़ेद मिर्च के साथ, उसमें हमने ऐड कर दिया था शिमला मिर्च और टमाटो जिसको हमने डाइस कट कर लिया था। सबको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे।
तो अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद इसमें हम शामिल कर देंगे चिकन पाउडर। अगर आपके पास है तो ऐड कीजिएगा, नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अच्छे तरीके से इसको भी मिक्स कर लेंगे ताकि चिकन पाउडर चिकन में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। और उसमें शामिल कर देंगे चीज़। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कोई भी चीज़ इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर इस स्टेज पे वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, कर दीजिए एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट। तो चीज़ को अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर लेना है ताकि चिकन में अच्छे तरीके से चीज़ मिक्स हो जाए। अब इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे, एक मिनट के लिए पकाएंगे ताकि चिकन और चीज़ अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए, चीज़ हमारी मेल्ट हो जाए। तो इसकी हम फ्लेम बंद कर देंगे, उसको ठंडा होने के लिए साइड पर रख देंगे। थोड़ा सा आटा डस्ट कर लेंगे काउंटर पर। तो dough भी इस तरीके से हमारी डबल साइज़ में हो चुकी है। तो dough को निकाल के काउंटर पर रख देंगे। अब इसको दोबारा हम इस तरीके से गूंद लेंगे ताकि dough इस तरीके से सॉफ्ट हो जाए। अब इस dough को हम डिवाइड कर लेंगे छः हिस्सों में। तो जितने आप बड़े या छोटे रोल बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से इसको dough को डिवाइड कीजिएगा। अब इसको हम बेल लेंगे इस तरीके से ताकि फ्लैट हो जाए बिल्कुल। तो आप देख सकते हैं इसको इस तरीके से हमने बेल लिया है। अब एक साइड पर इसके ऊपर हम लगा देंगे मेयोनीज़। तो यहाँ पर आप कोई भी सॉस इस्तेमाल कर सकते हैं, पिज़्ज़ा सॉस या फिर कोई भी। इसके ऊपर मेयोनीज़ लगाने के बाद इस तरीके से ब्रश लगा देंगे ताकि अच्छे तरीके से फैल जाए। तो यहाँ पर इसके ऊपर हमने चिकन रख दी थी जो कि हमने प्रिपेयर करके रखी थी पहले ही। चिकन ऐड करने के बाद इसके ऊपर हम जो है ना इस तरीके से ग्रेट कर लेंगे चीज़ को।
तो यहाँ पर आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं। तो चीज़ को ग्रेट करने के बाद इस तरीके से इसको हम कवर कर देंगे, यानी कि फोल्ड कर देंगे। तो इस तरीके से कवर करते जाएंगे dough को चिकन के साथ। तो इस तरीके से इसको हमने फोल्ड कर लिया है। अब इसके हम छोटे या फिर बड़े से इस तरीके से कट करते जाएंगे।
तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि इसकी आप साइज़ छोटी या बड़ी रखना चाहते हैं, उसी हिसाब से इसको आप कट कीजिएगा। तो इसको हमने कट कर दिया था, baking ट्रे के ऊपर हमने रख दिया था। अब
अब इसके ऊपर हम ब्रश की मदद से इस तरीके से अंडे को लगा देंगे। तो एक अंडा हमने लिया था जिसकी हमने जर्दी ली थी, जिसको हमने अच्छे तरीके से फेंटने के बाद इसको हमने एक वाश बना लिया था। इसके ऊपर हम लगा देंगे ब्रश की मदद से। तो अच्छे तरीके से सारे रोल के ऊपर हमें लगा देना है एक वाश को। एक वाश लगाने के बाद बीच में इस तरीके से चीज़ को रख देंगे जिसको हमने ग्रेट कर लिया था। अब इसके ऊपर हम ऑलिव्स रख देंगे ग्रीन वाले। तो ऑलिव्स रखने के बाद इसको हम bake होने के लिए रख देंगे ओवन में। तो ओवन को हमने पहले ही प्री हीट कर लिया था, 12 से 18 मिनट के लिए इसको हम bake करेंगे। तो आप अपने ओवन के मुताबिक इसको bake कीजिएगा। तो आप देख सकते हैं कितनी मज़े की हमारे Bread रोल बन के रेडी हो चुके हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। बाहर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी, अंदर से बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल बन के रेडी हुए और बहुत ही मज़े के बने। दोनों साइड से अच्छे तरीके से bake हो चुके हैं, अंदर से बहुत ज़्यादा चीज़ी बने हैं। तो इस रेसिपी को ज़रूर try कीजिएगा, इस रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिएगा फैमिली फ्रेंड के साथ। तो मज़े से बनाएं, मज़े से खाएं। तो फिर मज़ेदार सी रेसिपी तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही tasty यूनिक रेसिपी, जिसमें हम बनाएंगे चिकन चीज़ Bread की रेसिपी। ये बहुत ही आसान है बनाने में, खाने में बहुत ज़्यादा tasty है। तो अपनी वीडियो को एंड तक देखना है बिना स्किप किए। तो चलिए फिर मज़ेदार से चिकन चीज़ Bread बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने चीज़ क्रीम है जिसके अंदर शामिल कर देंगे मिक्सअप। सबको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो अगर आपके पास चीज़ क्रीम नहीं है तो कोई मसला नहीं है, बिल्कुल आसान सा तरीका। आप दही लें, दही को अच्छे तरीके से जो ना आप छान लें ताकि उसमें जो अभी एक्सेस पानी है वो निकल जाए। तो उसमें हब डाल के अच्छे तरीके से मिक्स कर लें, फिर आपकी बन जाएगी बहुत ही मज़ेदार सी हब वाली दही। तो यहाँ पर हम dough रेडी कर लेते हैं। एक बाउल में शामिल कर देंगे 2 कप मैदा और उसमें शामिल कर देंगे इंस्टेंट ड्राई ईस्ट, जिसमें हम शामिल कर देंगे 11 ग्राम नमक शामिल कर देंगे और मिक्स अप शामिल करके इसमें शामिल कर देंगे चीनी पिसी हुई, ऑयल शामिल कर देंगे 50 एम एल का। अब इसमें हम शामिल कर देंगे प्रिपेयर्ड हर्ब चीज़ क्रीम जो कि हमने बनाई थी। आप ऑयल की जगह जो है ना ऑलिव ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चीज़ को इस तरीके से मिक्स कर लेंगे dough में। तो यहाँ पर हमने थोड़ी सी बचा के रखी थी चीज़ जो कि हम ऐड करेंगे Bread के ऊपर। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ को dough के अंदर ताकि अच्छा से हमारा dough बन के रेडी हो जाए। तो ये बहुत ही मज़ेदार सी Bread बन के रेडी होती है। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है बिना स्किप के। थोड़ा थोड़ा करके पानी को ऐड करते जाएंगे और अच्छा सा इसका dough रेडी कर लेंगे। अगर इस स्टेज पे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, कर दीजिए एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट।
इस तरीके से हमने ईद मेन्यू आइडियाज़ अपने वीडियो पर अपलोड किया, आप ज़रूर चेक कीजिएगा, उसमें भी आपको बहुत सारे आइडियाज़ मिल जाएंगे। तो इसी ईद पर आप अपने घर में क्या बनाने जा रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब इसको हम कवर करके एक घंटे के लिए गर्म जगह पर रख देंगे ताकि साइज़ में डबल हो जाए। तो जब तक dough हमारे रेडी हो रही है, यहाँ पर हमने baking ट्रे ली। baking ट्रे के ऊपर इस तरीके से पार्चमेंट पेपर रख देंगे, यानी कि बटर पेपर इसके ऊपर ऑयल लगा के अच्छे तरीके से ग्रीस कर लेंगे ताकि जब इसको हम bake करेंगे bread को तो वो इसमें चिपकेगी ना। तो आप देख सकते हैं dough भी अच्छी तरीके से डबल साइज़ में हो चुकी है। dough को दोबारा गूंद लेंगे तो ये हमारे सॉफ्ट सा dough बन के रेडी हो चुका है। तो जितना आप dough को गूंदेंगे ना उतने मज़ेदार से हमारे सॉफ्ट से bread बन के रेडी हो जाएंगे। अब आटे को डिवाइड कर लेंगे छः से सात हिस्सों में। सबसे पहले एक पेड़ा हमने ली जिसको हम इस तरीके से बेल लेंगे, बेलन की मदद से इसको स्लाइटली सा बेल लेंगे, ज़्यादा मत बेलिएगा ताकि हमारे जो है ना फुल फुली और सॉफ्ट से bread बन के रेडी हो जाए। इस तरीके से ओवल शेप में हमने bread को बेल लिया था। अब इसके ऊपर हम लगा देंगे चीज़ हर्ब वाली जो हमने बनाई थी, हर्ब चीज़ क्रीम इसके ऊपर लगा देंगे एक एक चम्मच, स्प्रेड कर लेंगे बिल्कुल इवनली। तो अच्छी तरीके से फ्लेट कर लेंगे bread के ऊपर ये चीज़ स्लाइस लगा देंगे ताकि अच्छे तरीके से लग जाए। जब चीज़ इसके ऊपर लग जाएगी तो उसके ऊपर हम रख देंगे रेड चिली जिसको हमने इस तरीके से स्लाइस कट कर लिया था। अगर आपके पास लाल मिर्च नहीं है तो आप टमाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपने टमाटर भी इसमें ऐड कर देने हैं जिसको हमने डाइस कट कर लिया था, यानी क्यूब्स कट कर लिया था। अब इसके ऊपर हम गार्निश कर देंगे हरा धनिया की डंडने जिसको हमने इस तरीके से छोटे छोटे हिस्सों में कट कर दिया था। थोड़ा सा हरा धनिया अब इसके ऊपर हम छिड़क देंगे। तो ये हमारे बहुत ही मज़ेदार सी दिखने में भी खूबसूरत, खाने में बहुत ही tasty bread रेडी हो गई है bake होने के लिए। इसके ऊपर हम गार्निश कर देंगे यानी स्प्रिंकल कर देंगे थोड़ी सी मिक्सअप। तो चलें फिर इनको हम bake कर लेते हैं प्रीहीटेड ओवन में। तो आप अपने ओवन के मुताबिक इसको bake कीजिएगा। तो जब तक ये हमारे मज़ेदार सी चीज़ bread जो है bake हो रही है तो चलें फिर इनके हम स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। तो एक बाउल में शामिल कर देंगे चिकन बॉयल जिसको हमने श्रेडेड कट कर लिया था, उसमें हम शामिल कर देंगे एक खीरा जिसको हमने डाइस कट कर लिया था और ऑनियन यानी कि प्याज शामिल कर देंगे, हरी मिर्च शामिल कर देंगे जायके के मुताबिक। अब इसमें मेयोनीज शामिल कर देंगे दो से तीन चम्मच में शामिल कर देंगे सफ़ेद मिर्च और इसमें नमक शामिल कर देंगे हस्बे ज़रूरत, काली मिर्च शामिल कर देंगे कुटी हुई आधा छोटा चम्मच, नींबू का रस शामिल कर देंगे एक बड़ा चम्मच। सबको इस तरीके से मिक्स कर लेंगे तो ये हमारी बहुत ही मज़ेदार सी हेल्दी सी स्टफिंग बन के रेडी हो चुकी है। तो इसमें आप जो है ना कुटी लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। सबको अच्छे तरीके से हमने मिक्स कर लिया तो ये हमारी मज़ेदार सी स्टफिंग को रखेंगे साइड पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे मज़ेदार से चीज़ bread जो है ना bake हो चुके हैं अच्छी तरीके से। अगर आप bread को जो है ना परफेक्ट टाइम देंगे ना तो आपके भी bread बहुत ही मज़े के बनेंगे। तो दोनों साइड से अच्छी तरीके से bake हो चुके हैं। अब इसको हम जो है ना ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद।
बीच में से इस तरीके से bread को कट कर देंगे। देख सकते हैं आप अंदर से अच्छी तरीके से पक चुकी है। अब इसके अंदर ऐड कर देंगे फिलिंग को। तो आप सैलेड का पत्ता ऐड कीजिएगा और फिलिंग ऐड कीजिएगा। तो बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान, खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty, बहुत ज़्यादा अमेजिंग। तो चलें फिर इनको हम कट करके आपको दिखाते हैं कि अंदर से हमारे कैसे बने हैं।
तो इस मज़ेदार।
तो आप देख सकते हैं इसकी फिलिंग जो है ना बहुत ही क्रीमी और मज़े की बनी है। तो बनाकर और एंजॉय करें फैमिली फ्रेंड के साथ। इसको हमने सर्व किया टोमेटो केचप और रायते के साथ। उसको आप ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे भी बहुत ही मज़े के बने। आज लेकर आए आप सबके लिए बहुत ही मज़ेदार से delicious से यूनिक सी रेसिपी बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा tasty और मज़े की बनती है। तो वीडियो को एंड तक देखें बिना स्किप किए। तो चलें फिर मज़ेदार सी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मज़ेदार सा क्रीमी सा मिक्सचर रेडी कर लेते हैं। पैन में मक्खन शामिल कर देंगे और उसको हम पिघला देंगे। मक्खन को इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और उसमें हम प्याज शामिल कर देंगे। एक बड़ा साइज़ का हमने प्याज लिया था जिसको हमने चॉप कर लिया था। इसको गोल्डन होने तक सोते करेंगे। अब इसमें शामिल कर देंगे पालक जिसको हमने रफली चॉप कर लिया था। पालक ऐड करने के बाद इसमें नमक शामिल कर देंगे जायके के मुताबिक। धनिया का पाउडर ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच। काली मिर्च शामिल कर देंगे कुटी हुई जायके के मुताबिक। इन सबको इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। उसको एक से दो मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पर पकाएंगे ताकि पालक अच्छी तरीके से हमारी सॉफ्ट हो जाए। एक से दो मिनट के बाद हम शामिल कर देंगे प्रोसेस्ड चीज़। अगर आपके पास है तो ऐड कीजिएगा, नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे चीज़ को। तो हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही tasty, यूनिक और मज़ेदार सी रेसिपी पफ पेस्ट्री dough के साथ बनाएंगे। उसमें बहुत सारे फ्लेवर आपको मिलेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखें बिना स्किप किए। वीडियो अच्छी लगे लाइक कर दें, साथ ही Cooking With Rafiya Odho को सब्सक्राइब भी कर लें। तो इसमें हमने क्रीम ऐड कर दी थी। क्रीम ऐड करने के बाद मोज़रेला चीज़ ऐड कर दी थी वन फोर्थ कप। सब कुछ तरीके से मिक्स कर लेंगे एक दो मिनट के लिए। तो आप देख सकते हैं इसको इस तरीके से हमने मिक्स कर लिया। इसकी हम फ्लेम बंद कर देंगे। फ्लेम बंद करने के बाद में हम शामिल कर देंगे bread क्रम्स। अगर आपके पास है तो ऐड कीजिएगा, नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। वन फोर्थ कप इसमें हमने bread क्रम ऐड किए थे। सब कुछ तरीके से दोबारा मिक्स कर लेंगे। तो यह हमारा बहुत ही मज़ेदार सा, tasty सा, यम्मी सा मसाला बन के रेडी हो चुका है। यानी क्रीमी मिक्सचर हमने बना के तैयार कर लिया। इसको हम रखेंगे साइड पर। तो यहाँ पर हमने मछली को इस तरीके से वॉश कर लिया था। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा नमक इस तरीके से छिड़क देंगे, थोड़ी सी काली मिर्च छिड़क देंगे इस तरीके से जायके के मुताबिक। तो आप अपनी पसंद की कोई भी मछली ले सकते हैं। अब इसको हम रखेंगे साइड पर। तो यहाँ पर हमने पफ पेस्ट्री dough लिया है। अगर आप चाहते हैं कि आपका भी पफ पेस्ट्री बहुत ही मज़े का बने तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप ज़रूर चेक कीजिएगा। तो ये मज़ेदार सी पफ पेस्ट्री dough किस तरीके से बनाई जाती है सारा कुछ हमने उस वीडियो में आपको बताया। तो अपनी रेसिपी को फुल फॉलो करना है, स्टेप बाय स्टेप हम आपको गाइड करते जा रहे हैं। तो यहाँ पर इसको इस तरीके से हमने बेल लिया है।
तो सारी बेसिक चीज़ें हमारी रेडी हो चुकी हैं। यहाँ पर हमने dough को बेस्ट तरीके से बेल लिया था। यहाँ पर हमने मॉडला स्लाइस लिए। अगर आपके पास हम स्लाइस है तो इस तरीके से रखते जाएँ। तो लाइन में इस तरीके से तीन स्लाइस रखते जाएंगे मॉडला स्लाइस की। और जो हमने मिक्सचर बनाया था क्रीम के साथ वो उसके ऊपर हम इस तरीके से ऐड कर देंगे और उसको स्प्रेड कर लेंगे सारे हम के ऊपर इस तरीके से। अच्छे तरीके से फैलाने के बाद इसके ऊपर हम रख देंगे मछली का पीस। तो फिश के ऊपर थोड़ा सा आप नींबू भी निचोड़ के इसके ऊपर ऐड कर सकते हैं। इसके ऊपर हम थोड़ा सा मज़ीद मिक्सचर ऐड कर देंगे, क्रीम मिक्सचर जो कि हमने पहले ही बनाया था। तो इसके ऊपर हमने स्लाइस रखी थी, दोबारा हम स्लाइस स्लाइस ऐड करने के बाद dough को कवर कर देंगे। इसके साथ इसको हम जो इसके साइडें हैं वो इस तरीके से कट कर देंगे। dough के जो किनारे हैं साइडें इस तरीके से सील करने के बाद यहाँ पर हमने baking ट्रे लिया। baking ट्रे के ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे, ब्रश की मदद से ग्रीस कर लेंगे। और यहाँ पर हमने जो bread बनाया था dough के साथ वो इस तरीके से रख देंगे। अब इसके ऊपर हम थोड़ी सी डेकोर कर देंगे डिज़ाइन के साथ। तो यहाँ पर हमने पफ पेस्ट्री शीट ली, इसको हम इस तरीके से बेल लेंगे, साइडों से कट कर देंगे। तो यहाँ पर हमने रोलर लिया है डिज़ाइन वाला, dough के ऊपर इस तरीके से इसको हम कट कर देंगे। इससे हमारी मज़ेदार सी डिज़ाइन बन के रेडी हो जाएगी। तो इस डिज़ाइन को हम रखेंगे dough के ऊपर, जो कि हमने पहले फिश वाला dough बना के रेडी कर लिया था। तो इस मज़ेदार सी रेसिपी को आप क्या नाम देना चाहते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इस तरीके से इसके ऊपर हमने शीट रख दी थी डिज़ाइन वाली, साइड इस तरीके से कट कर देंगे ताकि इक्वल साइज़ की इक्वल शेप की बन के रेडी हो जाए। अब इसके ऊपर हम लगा देंगे एक वाश। तो यहाँ पर हमने एक अंडा लिया जिसको हमने फेंट लिया था ब्रश की मदद से। इस तरीके से bread के ऊपर हम लगा देंगे एक वाश को। तो इस तरीके से लगा देंगे सारे साइडों पर, सारे किनारों पर इस तरीके से एक वाश को। अब इसको हम अवन में bake करने के लिए रख देंगे। आप अपने अवन के मुताबिक इसको bake कीजिएगा। तो आप देख सकते हैं कितनी मज़े की ये फ़िश bread बन के रेडी हो चुकी है। बाहर से बहुत ज़्यादा खस्ता, अंदर से बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल बन के रेडी हो चुकी है। तो एक बार तो यह मज़ेदार सी फ़िश bread बनाए, घर वाले आपसे रोज़ फरमाइश पर बनवाएंगे। अगर इसकी टेस्ट की बात की जाए तो क्या ही बात है, खाने में बहुत ज़्यादा tasty और यमी बन के रेडी हो चुका है। तो आप भी ये मज़ेदार सी रेसिपी ज़रूर try कीजिएगा। फ्लेवरफुल तो है लेकिन बहुत tasty है, बहुत ही मज़े की बन के रेडी होती है। फिर मिलते एक नई रेसिपी के साथ। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।